इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है, हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते, किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले, अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उप्योग करते ह हैं और आपको कोई side effect होता है तो उसमें हमारी कोई जम्मिदारी नहीं होगी gastroesophagal reflux disease यानि की GERD एक पुरानी यानि की दीर कालेक स्थिती है जिसमें पेट में acid का अधिक उत्पादन होता है वैप DSR capsule आपके पेट में बनने वाले acid की मातरा को कम करता है और नाराजगी और acid reflux से जुड़े दर्द से राहत देता है आपको इसे ठीक वैसे ही लेना चाहिए जैसा इसके प्रभावी होने के लिए निर्धारत किया गया है जीवन शैली में कुछ साधारन बदलाव GERD के लक्षणों को कम करने में मदद कर सकते हैं इस बारे में सोचे कि कौन से खाद्य पदार्थ नाराजगी पैदा करते हैं और उनसे बचने की कोशिश करें छोटे अधिक बार भोजन करें यदि आप अधिक वजन वाले हैं तो वजन कम करने का प्रयास करें और आराम करने के तरीके खोजने का प्रयास करें सोने के 3-4 घंटे के अंदर कुछ न खाएं अपने चिकितसक द्वारा सलाह के अनुसार इसका प्रयोग करें या उप्योग करने से पहले निर्देशों के लिए लेबल की जाँच करें WEP-DSR कैपसूल को खाली पेट लेना है WEP-DSR कैपसूल दो दवाओं का एक मिश्रन है डॉमपरिडोन और पैंटोप्रेजोल डॉमपरिडोन एक प्रोकाइनेटिक है जो पेट और आतों की गती को बढ़ाने के लिए उपरी पाचन तंत्र पर काम करता है जिससे भूजन पेट के माध्यम से अधिक आसानी से आगे बढ़ता है पैंटोप्राजोल एक प्रोटॉन पंप अवरोधक यानि की PPI है जो पेट में एसिट की मात्रा को कम करके काम करता है जो एसिट से संबंधित अपच और नाराज की से राहत दिलाने में मदद करता है विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको ये विडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टन आन ओन नोटिफिकेशन पर सेट करें धन्यवाद